होली भारत के मुख्य त्योहारों में से एक है। इसे रंगों का त्यौहार कहते हैं। हिंदू पंचांग के मुताबिक यह पर्व हर साल फागुन माह में पूर्णिमा को मनाया जाता है। होली को बुराई पर अच्छाई की जीत के प्रतीक के रूप में जाना जाता है। तो चलिए आज सुनते हैं होली के त्यौहार से जुड़ी हुई पौराणिक कहानियाँ। होली को जहाँ हम राधा कृष्ण के प्रतीक के रूप में जानते हैं, वहीं राक्षसी पूतना से भी इसकी कहानी जुड़ी हुई है। कथाओं के अनुसार कंस ने भगवान श्री कृष्ण को मारने के लिए राक्षसी पूतना को भेजा, जो एक सुंदर स्त्री का रूप धारण कर बाल कृष्ण के पास आई और उन्हें अपना जहरीला दूध पिलाकर मारना चाहा, मगर दूध के साथ भगवान कृष्ण ने उनके प्राण भी हर लिए। उसके बाद ग्वालों ने उसका पुतला बनाकर जला डाला। उस दिन फागुन पूर्णिमा थी, जिसके बाद खुशी में होली का त्यौहार मनाया जाने लगा। एक अन्य कथा के अनुसार हिरण्यकश्यप राक्षस वरदान पाते ही निरंकुश हो गया था, लेकिन उसके घर भगवान विष्णु में अटूट विश्वास रखने वाले भक्त प्रहलाद ने जन्म लिया। हिरण्यकश्यप ने प्रहलाद को भगवान विष्णु की आराधना करने से मना किया, लेकिन वो नहीं माना। तब हिरण्यकश्यप ने प्रहलाद को मारने के कई यत्न किए, लेकिन असफल रहा। तभी उसने अपनी बहन होलिका की मदद से प्रहलाद को मारने की योजना बनाई, क्योंकि होलिका को अग्नि से बचने का वरदान प्राप्त था। मगर जब वह प्रहलाद को गोद में लेकर आग में बैठी तो खुद ही उस आग में भस्म हो गई। इसलिए उसी दिन से हम होली का त्यौहार मनाते हैं। इन सभी कथाओं के अतिरिक्त शिव पुराण के मुताबिक हिमालय पुत्री देवी पार्वती भगवान शिव से विवाह करने की इच्छुक थी, लेकिन भोलेनाथ तपस्या में लीन थे। तभी देवराज इंद्र ने देवी पार्वती की मदद के लिए कामदेव को भेजा। दरअसल भगवान शिव और माता पार्वती के विवाह में उनका भी एक स्वार्थ छिपा हुआ था, क्योंकि ताड़कासुर नामक राक्षस का वध शिव पार्वती के पुत्र के हाथों ही हो सकता था। ऐसे में कामदेव ने प्रेम बाण चलाया, जिससे भगवान शिव की तपस्या भंग हो गई। इस पर क्रोधित होकर प्रभु ने कामदेव को भस्म कर दिया, लेकिन फिर वह माता पार्वती को देखकर उन्हें अपनी पत्नी के रूप में स्वीकार कर लेते हैं। ऐसे में होली आग में वासनात्मक आकर्षण को जलाकर सच्चे प्रेम की जीत के त्योहार के रूप में भी मनाया जाता है।
इसी प्रकार की अन्य व्रत एवं पौराणिक कथा कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि आप भी दूसरों तक इन्हें पहुंचाकर धर्म लाभ प्राप्त कर सकें।